गोली मारी जा रहे हैं तो उठ रहे हैं, सवाल उठ रहे हैं तो यह नू सब देख रहे हैं, जो सवाल उठ रहे हैं उसका सई जाच होना चाहिए दखैट मंगेश यादव जिसके एंकाउंचर के बाद लगातार सवाल खरेजוה ही हैं वहीं यूपी की राजनीती भी लगातार बढ़ी जा रहे हैं। पहले अखलेश व्यादव और अब शिपाल सिंग्यादव ने बड़े सवाल रहे हैं। नमस्कार यूपी तक देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ शिवानी दोश्माद। दरसल गुरवार को पुलिस और स्टीएफ की टीम ने एंकाउंटर में मंगेश व्यादव को धेर कर दिया। दावा किया गया कि सुल्तानपुर में हुई करोरों की डकैती के मामले में मंगेश व्यादव मुख्या आरूप्यू भी तोर पर था। उस पर एक लाग का इनाम भी भोशित करने के बाद सामने आई। उसके बाद अखलेश यादव भड़क गये और उठा दिये बड़े सवाल। अखलेश यादव ने कहा कि मंगेश यादव का यह जो एंकाउंटर है वो फेक है अखलेश यादव ने कहा कि यादव देखकर याने कि जाती देखकर एंकाउंटर को अंजाम दियाता है अब शिफपाल सिंग यादव से जब इस एंकाउंटर को लेकर सवाल किया गया तो सु गखनाओं पर हिंगित हो रहे हैं कि इस तरह कि गखनाओं पर जिस तरीके से गोली मारी जा रही है तो उठा रहे हैं सवाल उठा रहे हैं जो सवाल जब ओठ रहे हैं तो इनकी जाच होना चाहिए ना अगर तो यह तो सब देख रहे हैं इनकी डोई मेंने कहा है कि जो भी होने जो कि अबतार की इंकाउंटर हुए है उन पर जो सवाल ओठ रहे हैं तो पहले अखलेश यादव इस अंकाउंटर को फेक बताते हैं और उसके बाद शिफपाल सिंग यादव भी उसी बात को दोराते हैं और साफ कह देते हैं कि इस अंकाउंटर की जाच होनी चाहिए आपको बताते कि तीन दिन पहले भी सुल्तानपूर डगैती मामले में तीन बदमाश गोली लग्मे से खायल हुए थे और पोलिस में गिरफतार कर लिया लेकिन किसी की मौत नहीं हुए गुरुवार को मंगेश यादव को एंकाउंटर में धेर कर दिया गया अब समाजवादी पार्टी की तरफ से सवाल उठाया जा रहा है कि क्यूंकि वो यादव था और जाते देखकर मंगेश यादव को गोली मार दी गए उरसे मौत के खाट उतार दिया आपको बताए कि 28 अगस्त को सुल्तानपूर के खटेरी बाजार में जोलरी शॉप पर करोडों की लूप बाट की गई दिन दहाडे दकैती को अन्जाम भिया गया जुसके बाद यूपी की कानून विवस्था पर कई सवाल खड़े उसके बाद पुलिस की टी में लग गई दकैतों की तलाश पहले एंकाउंटर होता है तीन दिन पहले बदमाशों के पैर में गोली लगती है तीन बदमाशों को गिरफतार कर लिया जाता है कुषपेंद्र सिंग सचिन सिंग और प्रिबुवर्ण इन बदमाशों के पैर में गोली लगने के बाद उन्हें गिरफत जाने के लिए लगातार देखते रहे हैं क्योंगे